सभी को नमस्कार। घर पर प्राप्त होने वाले द हिंदू समाचार पत्र के एडिटोरियल संपादकीय का चित्र आपके समक्ष है, जिसका शीर्षक है a long road. The centre will have to convince states that the national education policy benefits all. अर्थात एक लंबा रास्ता, केंद्र को राज्यों को संतुष्ट करना होगा कि नई शिक्षा नीति सबके लिए लाभकारी है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा घोषित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 NEP 2020 21वीं शताब्दी के भारत की आवश्यकताओं को संतुष्ट करने के लिए शैक्षणिक तंत्र में आमूलचूल परिवर्तन का एक स्वनिर्धारित लक्ष्य तय करती है। भारत जो कि एक संघीय ढांचा फेडरल सिस्टम है, यहाँ किसी भी प्रकार का शैक्षणिक सुधार राज्यों के समर्थन से ही संभव है। केंद्र सरकार को एक बड़ा कार्य यह करना है कि अपनी अनेक महत्वाकांक्षी योजनाओं पर राज्यों के साथ आम सहमति कंसेंसस निर्मित करें। इंटर आलिया अर्थात अन्य वस्तुषु या अन्य बातों के साथ साथ नई शिक्षा नीति चार महत्वपूर्ण विषयों में सुधार अर्थात चार समस्याओं के निराकरण का लक्ष्य रखे हुए है। पहली समस्या शिक्षण शास्त्र या अध्यापन कला पेडागोजी की समस्याओं का उन्मूलन। दूसरी समस्या संरचनात्मक असमानताओं स्ट्रक्चरल इनइक्वालिटीज का निदान। तीसरी समस्या एक्सेस एसिमेट्रीज अर्थात शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश पाने तथा अधिगम अर्थात सीखने की मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया जो कि वर्तमान में असममित अर्थात विसंगतिपूर्ण है, उसको ठीक करना। चौथी समस्या है रैम्पेंट कॉमर्शियलाइजेशन अर्थात शिक्षा का बढ़ता वाणिज्यीकरण। 1986 में घोषित की गई शिक्षा नीति के बाद अब लाई गई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 एक बहुउद्देशीय नीति ओमनीबस पॉलिसी है, जिसको शैक्षणिक व्यवस्था व तंत्र में उपस्थित विभिन्न दोषों का मुकाबला कंटेंशन करना है। यह सर्वविदित है कि वर्तमान में प्राथमिक विद्यालयों प्राइमरी स्कूलों से बच्चों को प्राप्त होने वाली साक्षरता व अंक ज्ञान की गुणवत्ता आश्चर्यजनक स्तर तक खराब है, शॉकिंगली पुअर है। माध्यमिक विद्यालयों सेकेंडरी स्कूल्स या मिडिल स्कूल्स की निर्गमपात दर अर्थात ड्रॉप आउट रेट अर्थात बीच में विद्यालय छोड़ने वाले विद्यार्थियों की दर बहुत अधिक है और साथ ही विश्वविद्यालयों से प्राप्त होने वाली उच्च शिक्षा के पाठ्यक्रम भी बहुआयामी और आमतौर पर उतने उपयोगी नहीं रहे हैं। नई शिक्षा नीति 2020 महत्वपूर्ण संरचनात्मक परिवर्तनों का सूत्रपात करने जा रही है। उसमें क्या क्या शामिल है, आइए देखते हैं। पहला, 3 वर्ष की आयु से बच्चों की शिक्षा का सूत्रपात।
बच्चों का प्रदर्शन सुधारने के लिए बोर्ड परीक्षाएं वर्ष में 2 बार आयोजित किया जाना। तीसरा, रटंत विद्या, रोट लर्निंग से ऊपर उठना, सभी विद्यालयों के विद्यार्थियों के गणितीय कौशल, मैथमेटिकल स्किल में सुधार, 4 वर्षीय कॉलेज डिग्री व्यवस्था की ओर उत्क्रमण अर्थात शिफ्ट, तथा अखिल भारतीय प्रकृति का एक समेकित उच्च शिक्षा आयोग गठित करना, यह भी शैक्षणिक सुधार नई शिक्षा नीति के क्रियान्वयन से आरंभ होंगे। यह सभी संरचनात्मक सुधार हैं। इन सभी विषयों पर, बिंदुओं पर कितनी प्रगति होगी यह इस बात पर निर्णय करेगा, यह इस बात पर निर्भर करेगा कि सकल घरेलू उत्पाद के 6% के बराबर शिक्षा पर सार्वजनिक खर्च करने की कितनी इच्छा शक्ति केंद्र सरकार दिखा पाती है। नई शिक्षा नीति यह भी कहती है कि कम से कम 5वीं कक्षा तथा जितना अधिक संभव हो 8वीं कक्षा तथा उससे भी आगे की कक्षाओं तक यथासंभव घरों में बोली जाने वाली भाषा या मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा को शिक्षा का माध्यम रखा जाए। मातृभाषाओं को शिक्षा में प्राथमिकता प्राप्त होनी चाहिए। यह विचार बहुत दिनों से लंबित था, लॉन्ग हेल्ड था और यह लाभकारी विचार भी है। परंतु दूसरी ओर भारत जैसे अत्यधिक विविधतापूर्ण व बड़े देश में जहां जनता में गतिशीलता, मोबिलिटी बहुत अधिक विद्यमान है, ऐसे में हमारे देश में विद्यार्थियों को भाषा का चयन अर्थात ऐसी भाषा में अध्ययन करने का विकल्प उपलब्ध रहना चाहिए जो पूरे देश की एक साझा संपर्क भाषा हो। ऐतिहासिक कारणों से अंग्रेजी भाषा पूरे देश की एक साझा संपर्क भाषा की भूमिका में रही है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2020 में कुछ अच्छे तत्व और भी हैं। यह अच्छे तत्व इस प्रकार के हैं कि जो हैं तो अच्छे, परंतु कुछ असुविधापूर्ण घर्षण, लिटिल फ्रिक्शन उत्पन्न करेंगे। इन अच्छे तत्वों की क्रियान्वयन की बाधाएं तभी दूर होंगी जब उनके क्रियान्वयन हेतु संसाधनों का पर्याप्त आवंटन सुनिश्चित किया जाए। ऐसा ही एक अच्छा तत्व है पौष्टिक मध्यान्ह भोजन, मिड डे मील के साथ साथ अच्छा ऊर्जा प्रदायक प्रातराश अर्थात सुबह का नाश्ता बच्चों को प्रदान किया जाना। सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े छात्रों के शिक्षा में सहायता प्रदान करने वाली समावेशन निधि अर्थात इंक्लूजन फंड का निर्माण ऐसा दूसरा अच्छा तत्व है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जिन बिंदुओं पर दृढ़ता प्रदर्शित करने में असफल रही है वे इस शिक्षा नीति की कमियां इस प्रकार हैं। पहली कमी है विद्यालयों व कॉलेजों दोनों स्तरों पर शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश का सार्वभौमिकरण, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एक्सेस न किया जाना। शिक्षा को अधिकतर पूर्ण शिक्षा के अधिकार राइट टू एजुकेशन अधिनियम को पूर्णतया सफल बनाने के लिए विशेष उपायों की अनुपस्थिति, यह भी बहुत बड़ी कमी है इस शिक्षा नीति की। कुछ राज्यों में शुल्क विनियमन अर्थात फीस रेगुलेशन के लिए सुस्थापित संरचना विद्यमान होने के बाद भी शैक्षणिक संस्थानों द्वारा अभिभावकों से वसूले जा रहे अलेखांकित दान अनअकाउंटेड डोनेशंस मुनाफाखोरी को बढ़ा रहे हैं। यह भी इस शिक्षा नीति में लक्षित नहीं किया गया है। वर्तमान में विद्यमान अलग अलग नियामक संस्थाओं AICTE, UGC आदि के स्थान पर एक शीर्षस्थ संस्था के रूप में राष्ट्रीय उच्च शिक्षा नियामक परिषद national higher education regulatory council के गठन से भी सभी राज्य सरकारें प्रसन्न नहीं होंगी, यह तय प्रतीत होता है, जिस पर केंद्र सरकार को आम सहमति बनानी होगी। इसी प्रकार अभिक्षमता परीक्षाओं एप्टीट्यूड टेस्ट्स के लिए राष्ट्रीय निकाय नेशनल बॉडी की प्रासंगिकता से भी राज्यों को संतुष्ट करना केंद्र की जिम्मेदारी है। सर्वाधिक अनिवार्य अर्थात इम्पेरेटिव बात यह है कि नई शिक्षा नीति 2020 द्वारा वर्ष 2025 तक सार्वभौमिक साक्षरता एवं सार्वभौमिक अंक ज्ञान यूनिवर्सल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी प्राप्त करना सर्वोच्च प्राथमिकता का विषय होना चाहिए। आगे की उन्नति तो स्वतः हो ही जाएगी। यह डिस्कशन यहाँ कंप्लीट हो गया है। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाइए। धन्यवाद।